दोस्तों, उत्तराखंड ओपन यूनिवर्सिटी ने जो हमारे 24 मार्च से एग्ज़ाम होने वाले हैं, उसके लिए क्या करा गया है, डेट मतलब ये निकाल दिया गया है कि कब आपके ईयरली वालों के होंगे, मतलब फाइनल ईयर वालों के, ईयरली वालों के, फाइनल ईयर वालों के कब होंगे, जैसे बीए थर्ड ईयर के कब होंगे। आ, और अगर किसी का एमए सेकेंड ईयर है तो ठीक है, नहीं तो क्या होगा एमए फाइनल ईयर यानी कि फोर्थ सेमेस्टर के एग्ज़ाम किस तारीख से होंगे, इसके लिए एक नोटिफिकेशन निकाल दिया है। किस पैटर्न में एग्जाम होना है इसके लिए एक नोटिफिकेशन निकाल दिया है। तो चलिए अब नोटिफिकेशन को देख लेते हैं। दोस्तों, यह है वो नोटिफिकेशन जिसमें बताया गया है कि शीतकालीन परीक्षा जो 2021 की होने वाली है 24 मार्च से, तो उसमें ईयरली वालों के एग्ज़ाम कैसे किस डेट में है, सेमेस्टर वालों के जो डेट है वो कब है, एग्ज़ाम डेट कब है, ठीक है, एग्ज़ाम का पैटर्न क्या रहेगा कि वो लिखित होगा या mcq टाइप के होंगे, ऑब्जेक्टिव होगा या सब्जेक्टिव होगा, ठीक है, तो उसको देख लेते हैं। विश्वविद्यालय के शीतकालीन परीक्षा शीतकालीन परीक्षा सत्र वर्ष 2021 के वार्षिक और सेमेस्टर परीक्षाओं के आयोजन प्रोन्नत किए जाने के संबंध में ये सूचना है। तो पढ़ लेते हैं। कोविड 19 संक्रमण के मद्देनजर विश्वविद्यालय के वर्ष 2021 से संबंधित शीतकालीन परीक्षा सत्र दिसंबर 2021 की वार्षिक स्लैश सेमेस्टर के अंतिम वर्ष, ये देखो ये लाइन थोड़ी इंपॉर्टेंट है, अंतिम वर्ष स्लैश सेमेस्टर, ठीक है, अंतिम वर्ष अंतिम सेमेस्टर के परीक्षार्थियों, ठीक है, समझ गए होंगे। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे ले लेते हैं, जैसे बीए थर्ड ईयर, ठीक है, और एमए जिसका अगर है ईयरली वाला है तो एमए सेकंड ईयर, ठीक है ना, बीएससी थर्ड ईयर, ठीक है, आ, तो कोई सा भी प्रोग्राम जिसका थर्ड ईयर चल रहा हो या फिर सेमेस्टर के हिसाब से देखें तो एमए में फोर्थ सेमेस्टर के जिस जिसके होने हैं, ठीक है। इसके आगे की लाइन इंपॉर्टेंट है, तथा डिप्लोमा व सर्टिफिकेट पाठ्यक्रम। अब देखो आपको अगर डिप्लोमा सर्टिफिकेट पाठ्यक्रम के क्यों हो रहे हैं, क्योंकि ना डिप्लोमा और सर्टिफिकेट पाठ्यक्रम वाले पाठ्यक्रम जिनमें क्या होता है असाइनमेंट नहीं होते। अब असाइनमेंट नहीं होते तो किस बेस पे करेंगे, तो इन लोग की परीक्षाएं होनी है, डिप्लोमा सर्टिफिकेट वालों की परीक्षाएं होनी है, फाइनल ईयर और फाइनल सेमेस्टर वालों की परीक्षाएं होनी है। इनको छोड़कर मध्यवर्ती वर्ष यानी कि मध्यवर्ती यानी कि इनके बीच के जो वर्ष हैं, मतलब थर्ड ईयर को हटाकर फाइनल ईयर को हटाकर इससे बीच के वर्ष हैं, यानी कि पहला साल, दूसरा साल, first semester, second semester, third semester, fourth semester, ठीक है, फाइनल सेमेस्टर से पहले के जितने भी सेमेस्टर हैं उन सबसे संबंधित मुख्य बैक सुधार परीक्षा परीक्षार्थियों को पूर्व में लागू किए गए नियम के अनुसार सत्रीय कार्य के अंकों के आधार पर, ठीक है, यानी कि आपको असाइनमेंट में जितने अंक मिले हैं पिछले वर्ष की बात है, पिछले वर्ष भी आपको ऐसे ही प्रमोट किया गया था, को, को कोविड नाइन्टीन को दृष्टिगत रखते हुए प्रोन्नत किया जाएगा, ठीक है। ये तो आपका हो गया कि प्रमोट किया जाओगे, ठीक है। शीतकालीन वार्षिक परीक्षा, अब देखो जो शीत जो ये परीक्षाएँ होनी है उसकी जो वार्षिक वाली है, यानी कि जिनके जैसे बीए थर्ड ईयर है और किसी का सेकंड मतलब एमए सेकंड ईयर है, तो उसकी कब होनी है, 24 मार्च से उनकी स्टार्ट हो जाएगी। लेकिन जिनका जिनका सेमेस्टर चल रहा है फोर्थ सेमेस्टर की कब होगी, उनकी होगी अप्रैल माह से स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। अप्रैल माह के द्वितीय सप्ताह से आयोजित होंगी, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं। अंतिम वर्ष, अंतिम सेमेस्टर एवं डिप्लोमा और सर्टिफिकेट पाठ्यक्रम की परीक्षाएँ, अब कैसी परीक्षाएँ होंगी कि परीक्षाएँ लिखित परीक्षा होंगी। देखो यहाँ पर अब mcq नहीं है, आपको रिटर्न लिखना पड़ेगा, सब्जेक्टिव लिखना पड़ेगा पूरा, ठीक है। कराई जा रही है जो सभी लिखित परीक्षाओं की तरह कुल दो घंटे की होगी। पिछली बार तो हमें mcq मिल गए थे, mcq कर रहे थे वहां पर तो हो गया था। अब यहां पर क्या होगा, रिटर्न में होगा, लिखना पड़ेगा आपको, ठीक है। और फिर क्या है, परीक्षा कार्यक्रम व परीक्षा से संबंधित अन्य सूचनाएं विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर वो कर दी जाएगी कि किस दिन किसका एग्जाम है, किस दिन किसका एग्जाम है, ठीक है। अगर आपको कहीं भी प्रॉब्लम आती है समझने में तो आप मुझे कमेंट कर दीजिएगा, मैं कोई ना कोई सोल्यूशन आपके सामने ले आऊँगा। Thank you.